Hello everyone, welcome back to my channel आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ small sentences लेकिन आज में जो target word याज मेरा जो target word है वो है like ठीक है याज की जो भी sentence होगा आज की class में वो सभी sentence में आपको like word जरूर मिलेगा और आप सब को पता होगा like का मतलब होता है पसंद ठीक है like का हिंदी मी meaning होता है पसंद जितने भी आज मैं आपके साथ sentences share करने जारी हूँ उन सभी sentences में आपको like word जरूर मिलेगा चले start करते हैं सबसे पहला sentence है अकसर हम लोग कहते हैं कि मुझे वो पसंद है मुझे वो पसंद है अगर आपको ये चीज इंगलेश में बोलनी है तो simple कहें I like him I like him मुझे वो पसंद है उसी तरह से अगला sentence देके मुझे दोनों पसंद है मुझे दोनों पसंद है अगर आपको ये कहना है तो आप कहें I like I like both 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 मतलब दोनो ठीक है I like both I like both मुझे दोनों पसंद है मुझे वो पसंद है I like him मुझे बिल्लियां पसंद है मुझे बिल्लियां पसंद है I like cats I like cats मुझे बिल्लियां पसंद है उसी तरह से अगला sentence है अगर आपको कहना है कि मुझे सर्दी पसंद है अक्सर आपने देखा होगा गर्मियों में सर्दी और सर्दियों में गर्मी ही पसंद होती है ज्यादतर लोगों को तो मुझे सर्दी पसंद है I like winter I like winter I like cats I like him I like both उसी तरह से अगला sentence देखे आज की क्लास में सबी sentences में आपको like ही मिलेगा यहनि कि आज का target world है like वो करो जो तुम्हें पसंद है अगर आपको यह कहना है किसी से तो आप कैसे बोलेंगे आप simple कहें do what you like do, do का मतलब करना यहाँ पे होता है what you like यह जो तुम्हें पसंद है do what you like वो करो जो तुम्हें पसंद है क्या आपको बर्फ पसंद है अगर आपको यह कहना है तो आपके हैं I also, also का मतलब भी होता है आई यहाँ पे मुझे, I का मतलब यहाँ पे मुझे आ रहा है I also like cake, मुझे cake भी पसंद है I also like cake, छोड़े छोड़े sentences पहले बनाईए धीरे धीरे करकर के उस sentences को लंबा कीजिए तो इस तरह से जो English में पकड़ है वो आपकी मजबूत हो जाएगी मुझे ये पसंद नहीं आया अब देखें, यहाँ पे मैंने का नहीं आया तो आप यहाँ पे did का इस्तमाल करेंगे और यहाँ पे नहीं है, इसलिए आपने not लगाया I did not like it I didn't like it did not को बार-बर आप did not नहीं पढ़ते हैं जब spoken English की बात की जाती है आप बार-बर did not, did not नहीं कहेंगे आप कहेंगे didn't यहाँ कि did not I did not like it यहाँ कि I didn't like it मुझे यह पसंद नहीं है मुझे चॉकलेट पसंद है ठीक है, मुझे चॉकलेट पसंद है तो आप कहें I like चॉकलेट मुझे उसका संगीत पसंद है यहाँ कि मुझे उसका गाना पसंद है I like his music I like his music I like his music इसी तरह से अब अंगला sentence देखे आप यहाँ पर मैंने लिखा कि मुझे लाल गुलाब पसंद है मुझे लाल गुलाब पसंद है पीले वाले नहीं पसंद है ऐसे बोलते हैं तो मुझे लाल गुलाब पसंद है I like red roses I like red roses मुझे लाल गुलाब पसंद है मुझे यात्रा करना यानि कि मुझे ट्रैवल करना पसंद है मुझे घूमना पसंद है मुझे यात्रा करना पसंद है अगर आपको यह कहना है तो आपको आपको संगीत पसंदे इसी तरह से आप मुझ भी पूछ सकते हैं क्या आपको वो पसंदे क्या आपको यह पसंदे इस तरह से आप बना सकते हैं कई संटेंस क्या आपको संगीत पसंदे Do you like music? Next sentence मुझे ये पसंद नहीं है मुझे ये पसंद नहीं है तो आप कहें I don't I don't यहनकि do not like this I don't like this मुझे ये पसंद नहीं है I don't like this मुझे छोटे बाल पसंद है मुझे चोटे बाल पसंदे I like short hair मुझे लंबे पाल पसंदे I like long hair मुझे बाहर जाना पसंदे इसे कैसे बोलेंगे यह आप मुझे बताएं मुझे चोटे बाल पसंदे I like short hair मैं वास्तम में आपको पसंद करता हूँ I really like you I really like you मैं वास्ताव में आपको पसंद करता हूँ, I really like you, next sentence, अगर आपको कहना है, पूछना है किसी से, क्या आपको, क्या आपको tennis पसंदे, क्या आपको tennis पसंदे, do you like tennis, do you like tennis, इसी तरह से आप पूछ सकते हैं, क्या आपको match पसंदे, do you like match, okay, चले next sentence देखें, वो हमें पसंद नहीं करता, वो हमें पसंद नहीं करता, अगर आपको ये चीज़ इंगलिश में कहना है, तो आप कहें, he doesn't, he doesn't like us, हमें, हमें की, इनकी हम की इंगलिश us होती है, ठीक है, वो हमें पसंद नहीं करता, he doesn't like us, he doesn't like us, मुझे मुँबती की रोशनी पसंदे, I like candle light, देखें, मुँबती की इंगलिश होती है, candle और येनकी रोशनी, इसके लिए आप ते light world कर इस्तिमाल किया, I like candle light, मुझे टीवी देखना पसंदे, I like watching टीवी, मुझे टीवी देखना पसंदे, उसी तरह से अगला sentence देखिए, क्या आपको खाना बनाना पसंदे, क्या आपको खाना बनाना पसंदे, Do you like cooking, क्या आपको खाना बनाना पसंदे, Do you like cooking, मुझे फिल्मे पसंद नहीं है, मुझे फिल्मे पसंद नहीं है, मुझे फिल्मे पसंद नहीं है, तो आप कहें, I don't, I don't like movies, I don't like movies I don't like movies मुझे फिल्मे पसंद नहीं है Next sentence अगर आपको कहना है किसे से मुझे ये बहुत मुझे ये बहुत पसंद है मुझे ये बहुत पसंद है तो आप कहें I like it very much I like it very much very much यहनि कि आपने आपे बहुत के लिए very much का इस्तमाल किया मुझे ये बहुत पसंद है I like it very much मुझे ये पसंद सिंपल मूलना था तो आप कह सकते हैं I like it I like it लेकिन मुझे ये बहुत पसंद है तो आपने बोला I like it very much I like it very much ओके टॉम मुझे पसंद नहीं करता टॉम डेजन्ट लाइक मी टॉम डोजन्ट लाइक मी, टॉम मुझे पसंद नहीं करता, टॉम लाइक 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 किसे पूछेंगे, आप एक लड़की की बात हो रही, इसलिए आप यहाँ पे does कहेंगे, आप कहेंगे, does she like oranges, does she like oranges, मुझे पढ़ाई पसंद नहीं है, I don't like studying, I don't like studying, मुझे पढ़ाई पसंद नहीं है, अगर आपको कहना है कि मुझे यह वाला पसंद नहीं है, मुझे यह वाला पसंद नहीं है, तो आप कैसे बोलेंगे, तो आप कहें, I don't, I don't like this one, ठीक है, मुझे वो वाला पसंद नहीं, I don't like that one, I don't like that one, एनके मुझे वो वाला पसंद नहीं, तो यहाँ पे मुझे यह के बा आप सभी के लिए homework के आप लो comment किर किस concept बताईएगा मुझे खेल खेलना पसंदे ये अगर आपको कहना है तो आप कैसे बोलेंगे इंगलिश में सेम उसी तरह से बनेंगे sentence इसलिए आप कोशिश करें और comment किर किस concept दे वीडियो अच्छी लगी हो आपके लिए helpful हो तो वीडि